हेलो फ्रेंड्स मैं साधिक जुबैर पिछले एफिसोड में पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हम किस तरह से अपना स्रोराटा को गूगल एर्थ पर एक्सपोर्ट कर सकते हैं और टोपोराफिक सर्वे कर सकते हैं कि आप तरह डीटेल्स ले सकते हैं कह 맞아 कि अपर दोस्तों को था कभी कभी कि होता कि हर किसी के पास ब्रकाट्स में ते नहीं होता था शुक् Casey आप काफी सरी प्रॉप्रॉब्स प्रोपिक सरी दीख करते हैं अगर हम यह द्रेइंग बहुत亞कर इंग तो यह काम नहीं करती हैं तो इस वज़े से ये ड्राइंग ओपेनी नहीं होती है तो इस वज़े से हम इसको डारेक्टली एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं KMZ फाइल पर और फिर Google Earth या Google Earth प्रो जिसके पार सॉफ़एर डाउनर्ड होगा वो उस पे देख सकते हैं तो आज़े देखते हैं Google Earth प्रो के लिए KMZ फाइल में किस तरह से एक्सपोर्ट कर सकते हैं और एक चीज़ बहुत अच्छी वर्प मैं आपको बतान चाहता हूँ AutoCAD Civil 3D के help से आप without किसी भी software के बिना किसी software यूज़ के आप डारेक्ली अपन डाटा एक्सपोर्ट कर सकते हैं KMZ पर इससे पहले क्या होता था कि आपको 2-3 software चाहिए होते थे 2-3 नहीं तो 1-2 software तो आपको लगते लगते थे जिसकी मदद से आपको KMZ फाइल में एक्सपोर्ट करने में option आता था बट अभी क्या है से AutoCAD Civil 3D पर डारेक्ली आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं KMZ फाइल पर आये दिखाता हूँ सबस्के पहले आपको home में जाना है면 यहां पर टूलपएस दिया हुए है इसको आपको क्लिक करने है Toolspace में क्लिक करने कि बाद में miscellaneous utility है उसको आपको खोलना है उसको भीछने पर export KML दिया हुए है आपको export KML फर क्लिक करना है और फिर formula करना है आपको करना कुछ निए ड्राइंग नेम डालना है डिस्क्रिप्शन डालना है अगर आप चाहे तो मैं next कर देता हूं यहां पर आप जिस तरह से आपको data चाहिए आप उस तरह सब्सक्राइब को मर्ज कर सकते हैं उस तरह सब्सक्राइब को ले सकते हैं एक्सपोर्ट टेक्स्ट फाइल होगी कुछ तो वह भी डारेक्ले ही पॉर्ट हो जाएगा मुझे सिर्फ जितन चाहिए डिटेल मैं उसमें next कर देता हूं और इसमें चीरचा आप नहीं कर सकते हैं यह एक्शली सब्सेट है आपको बस next कर देना है और आपको यह है ना यहीं ग्राउंड पर रखना है ठीक है यह elevation related to ground next करके आपको पात्स्रेक कर दिना है मैं next of select कर देता हूं थाक के हमें झोल्टने में दिक्कत ना हूं के करके मैं export कर देता हूं 100% done बस अब हम यहां से close करके और यह हमारा drawing बन रहा इसको हम क्लिक करते हैं अब यह चीज़ दूस्तों जो आप drawing one खोलेंगे ठीक है तो यह जो फोल्डर तो unused है बट आप जब model पर double click करेंगे तो आपका जो data है वो data पर zoom हो जाएगा इस तरह से हमारा data जो है अब kmz फाइल में AutoCAD का फाइल हमने kmz में export कर दिया और हम अब अपने data एक data को Google Earth या Google Earth Pro पर देख सकते हैं अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा रगा हो तो like करें subscribe करें और होसे के तो share करें थैंक्यू दूस्तों